Welcome to Top Gun Exotic Pet guys. आज हम बात करने वाले हैं गैस्ट्रोएंटराइटिस के बारे में, जिसे हम GASTRO भी कहते हैं dogs के कॉमन लैंग्वेज में। तो आज का सब्जेक्ट रहेगा कि इसके CAUSES क्या है, इसके सिम्टम्स क्या है और इसका इलाज कैसा किया जाए। सबसे पहले जब आपका puppy all of a sudden या वॉमिटिंग करने लगता है, one of the main symptoms vomit, जैसे कि येलो कलर में वॉमिट कर रहा हो या वाइट कलर में, येलो थोड़ा ऐसा थिक वॉमिट या वाइट कलर में जस्ट सलाइवा वॉमिट कर रहा हूँ, ये एक सिम्टम है जिससे आप पता लगा सकते हो कि आपके पपी को GASTRO हुआ है। दूसरा ये है कि लूज़ मोशंस, लूज़ मोशंस अगर आपका पपी करने लगता है तो, और कंटिन्यूस लूज़ मोशंस हालांकि जब वो करने लगता है तब भी आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हो। एकदम ज़्यादा थिन लूज़ मोशंस और at a time loose motions में ब्लड भी निकलने लगता है। एकदम प्रिसाइसली अगर आपको इस बात का अंदाज़ा लगाना है कि ये GASTRO है, लूज़ मोशंस को मद्देनज़र रखते हुए, तो आप ये कर सकते हो कि उस लूज़ मोशंस का जो स्मेल होगा वो एकदम एक फ़िश, जो रॉटन फ़िश होता है उसकी तरह वो स्मेल करेगा। ये एक, एक और साइन है जिससे आपको पता चलता है कि आपके डॉग को GASTRO हिट हुआ है। वेट लॉस होगा काफ़ी ज़्यादा, स्किनी दिखने लगेगा, एकदम पतला और लगेगा आपका डॉग, उसके बोन्स भी अपीयर हो गए एट टाइम्स, बिकॉज बॉडी जो होती है डॉग की वो बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट होती है उसमें। और आप कोई भी फूड उसके सामने रखे वो नहीं खाएगा, फूड से उसकी जो अट्रैक्शन है वो एकदम ही ज़ीरो हो जाएगी, वो ज़रा भी खाने की तरफ आकर्षित नहीं होगा। तो ये है सिम्टम्स जिससे आप पता कर सकते हो। इसका कारण अब आप जानना चाहोगे कि ऐसा है तो इसका कारण क्या है। सबसे पहला कारण तो ये एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि बहुत कॉमन है। सेकंड, फूड इन्फेक्शन, जैसे अर्ली एज में कोई कोई पपीज़ dogs के जो होते हैं वो मीट को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, वो फिर रॉ मीट क्यों ना हो या बॉइल्ड मीट ही क्यों ना हो। थर्ड जो है उसके, उसका कॉज वो है कि दूसरे dogs या दूसरे नेबरिंग एनिमल से आना। जैसे अगर आप dogs को बाहर लेके जाते हो, आप आपका डॉग कोई और डॉग के कांटेक्ट में आता है जो इस बीमारी से गूंज रहा है, तो उससे भी आपके डॉग को ये आने के चांसेस हैं। थर्डली, जो घर पे आपके शूज़ होते हैं, आप कहाँ बाहर से आते हो, dogs को एक आदत होती है पपीज़ को कि वो आपके शूज़ को बाइट करते हैं और आपका, आपको नहीं पता आपने कहाँ स्टेप किया है। हो सकता है कि आप जिस रास्ते से आए हो वहाँ पे कोई GASTRO डॉग ने यूरिन किया हो या एक्सक्रीट किया हो, तो उससे भी ये होने की संभावना है। आ, तो ये बात आप बहुत ज़्यादा ध्यान में रखें कि आपके जो शूज़ है वो घर में ऐसे जगहों पर ना हो जहाँ पे आपका पपी उसे इजीली बाइट कर सके, बिकॉज जो शूज़ है वो कोई बहुत साफ़ चीज़ नहीं है।
थर्ड रीज़न जो इसका हो सकता है वो है फ़ूड, जो कोई भी तरीके का फ़ूड जो उसके डाइजेस्टिव सिस्टम को ब्लॉक करता है। वो फ़ूड आप जो बाहर से उसने खाई हो, जब आप बाहर ले जाओ या आपके खुद ने आपने उसको दी हो। और एक बात हमेशा याद रखें, कभी भी फ़ूड जो है उसको आउटसाइड मतलब ज़मीन पर फेंक करना, उसको फीड करे, जब तक वो पपी है, जब तक उसकी एज कम है, उसको बहुत इंटेंस केयर की ज़रूरत होती है, जैसे हम इंसानों को ज़रूरत होती है। तो इस बात का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। जो फेंका हुआ फूड होता है, जो हम फ्लोर पे फेंकते हैं या बिस्किट हम फेंक देते हैं घर के बाहर या बाहर ग्राउंड पे, वो जाके बाइट कर लेता है, तो वो सिर्फ बिस्किट नहीं, उसके आसपास जो गंदगी है वो भी उसके मुंह में जाने की चांसेस होती है, बिकॉज वो पपी है तो उसको ज़्यादा जानकारी इस बात की नहीं होती कि क्या सही है क्या गलत है। बॉडी जैसे कि मैंने कहा बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाती है dogs की, तो इस बात को बहुत सीरियसली लीजिएगा। इसमें बहुत से dogs या पपीज़ जो है वो अपनी जान भी खो देते हैं। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से आपको बता रहा हूँ। TREATMENT की पार्ट, अब इसका इलाज कैसा किया जाए, आपके मन में सवाल आता होगा। तो उसका इलाज जो है वो एक ही तरीके से किया जा सकता है, you have to take your dog to the doctor. उसको आपको डॉक्टर के पास ही ले जाना होगा, क्योंकि डॉक्टर ही वो कंसर्न्ड और सही पर्सन है जो आपको इस बात का सही इलाज देगा। केसेस यहाँ पर है कि dogs खाना नहीं खाता तो उसको इमीडिएट जो है वो सलाइन की ज़रूरत होती है, मतलब उसके नर्व से उसको फीड किया जाता है। और डॉक्टर्स मल्टीपल टेस्ट लेते हैं जहाँ पे उसका जो इलेक्ट्रोलिटिस होता है उसका काउंट देखा जाता है, डिहाइड्रेशन किस हद तक हुई है ये भी चेक किया जाता है। यूरिन टेस्ट करते हैं, ब्लड टेस्ट करते हैं। डॉक्टर टू डॉक्टर जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप ऑफ टेस्ट करके आपको रेगुलर उसको सलाइन देने का आ, वो रेकमेंड करेंगे। तो यही है इसका इलाज, प्रॉपर डॉक्टर कंसल्टेंसी, और इससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। आपका पपी एकदम फिट एंड फाइन कंडीशन में होगा। मैंने जो फ़ोटो शेयर किए हैं, जो पप, पपी का फ़ोटो मैंने शेयर किया है, उसका मैं अभी आपको आज का फ़ोटो बताऊंगा। उस डॉग ने गैस्ट्रोएंटराइटिस फेस किया है, यानी कि GASTRO, तो मैं आपको उसका लाइव फ़ोटो अब दिखाने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी, और कोई भी videos या कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो प्लीज़ COMMENT बॉक्स में आप आपके क्वेश्चंस ड्रॉप करिएगा। नेक्स्ट video जो आएगी वो पार्वो वायरस को लेके आएगी, तो SUBSCRIBE करिएगा चैनल को, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा जितना हो सके उतना। तो जल्द ही मिलते हैं अगली video के साथ, तब तक के लिए take care, thank you, bye bye.